हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जा रहा हूँ डूर मेट इससे आप टेबल मैट भी बना सकते हैं धाल पोस्ट भी बना सकते हैं अगर आप छूटा बनाएंगे तो टी कोश्टर भी बना सकते हैं और देखिए इसको मैंने तीस पंदे से बनाया है आप प्यर के एक ईसाब से इसमें फंदे ले ले लिजे और इसको च्टार्ट कर सकते हैं तो यहाँ पे देखेए बेश कलर की आपको चाहिए जो मैने पीख कलर यहां पे रखा गया है उसकी जगए मैं बिलैक लगा रही हूं श्यूक्त और 30 फंदे मैंने सिंपल डाले हैं सिंगल बूल से अब हम यहां से बुनना श्टार्ट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे पंद्रे, सोले, सत्रे, अठारे, यह देखिए, अठारे फंदे मैंने ब्लेक बना लिए, आप देखिए, यहां से हम सेकंड कलर लगाएंगे, तो देखिए, यहां से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह देखिए, अठारा फंदे मैंने यहां लिए, दस फंदे यलो बने, और दो फंदे मैंने ब्युना बने, छोड़ दीए, ब्लेक के, आप देखिए, हम यहां से पलट लेंगे, इसको, और इसको उल्टा बुनते हुए, पूरी रो, कम्प्रीट कर देंगे, ऐसे, अब हम इसको क्रोस कराएंगे, इसको फ्रेंट पर लाएंगे, ऐसे, और यह अठारा फंदे, उल्टा बुनते हुए, लाश्ट तक हम कम्प्लीट कर देंगे, यह देखे, इस फंदे को ऐसे ही बुनना है, इधर से बुनना है, उल्टी तरब से उतारना है, तभी इस तरह की यह फिंशिंग आईगी आपके डोर्मेट में, आप देखे, यहां से हम, इस फंदे को उल्टे साइड से उतार लेंगे, बुल को अपने तरब करेंगे, और यहां से उल्टा बुनते हुए कम्प्लीट करेंगे, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चवदे, पंदरे, सोले, इस रो में मैंने सोले फंदे ब्लेक बुने, और यह वाले फंदे, हम यहां पर आप कलर एड़ करेंगे, एक और, क्योंकि यह तीन कलर से बना है, तो यहां से हम पिंक कलर एड़ कर रहे हैं, एक, दो, दो फंदे मैंने ब्लेक, पिंक से बना लिए, और देखिए, यहां से, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, दस फंदे टोटल ह हो गए, दो मैंने यलो के छोड़ दिये, सलाई को अब हम यहां से पलट लेंगे, और यहां पर जो जैसा है, उसको हम बैसे बुनते हुए जाएंगे, इसको हम क्रोस करा देंगे, इसको फ्रेंट पर लाएंगे, इस तरह से यह बना लिया, पलट लेंगे फिर से, आप देखें यहां से, हम फिर से इस फंदे को उतारेंगे, बूल को अपने तरब करेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चाओदे, इस रो में मैंने चाओदा फंदे बुने, अब यह दो फंदे जो ब्लैक के हैं, इनको हम यलो से बनेंगे, दूसरी रो हम यलो से बनाएंगे इसमें, ऐसे, यह देखें, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह देखें, तो फंदे फिर से छोड़ दिये, और यहां से इसको इधर किया, सलाई को पलट इस तरह से, अब यहां पर जो जैसा है, उसको हम बैसे ही बुनते जाएंगे, इसको हम ऐसे किरोस कराएंगे, इसको फ्रेंट पर लाएंगे, यहां से पूरी रो उल्टा बुनते हुए कम्प्रीट करेंगे, यह देखिए, इस तरह से, आप देखिए, इसी तरीके से, हम यह दो दो रो बनाते हुए, लाश्ट यहां पर दो फंदे ब्लेक के रह जाएंगे, दो फंदे हम इधर से बनाते जाएंगे, उपर को कली बनाके कम्प्रीट करते हैं, फिर हम दिखाते हैं आगे का, यह देखिए, यहां पर मैंने लाश्ट दो फंदे तक बना लिया है, और देखिए, यहां पर मैंने 18 फंदे दो दो करके छोड़ दिये हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, नो दोनी 18 और 12 फंदे यह नहीं छूटे हैं, इस तरह से यह कली यहां से लेके यहां तक बन के कम्प्रीट होगे, अब देखिए, यहां से हम पूरी रो ब्लैक से बनाएंगे, इस फंदे को उतारके और भूल को अपन लास्ट में जो दो भंदे ब्लैक के थे उनको भी इस रो में बना लाएंगे, यह देखिए, सभी भंदे मैंने बना लिए, अब यहां से पूरी रो उल्टा बनाते हुए जाएंगे, इसको उतारेंगे, बूल को अपने तरफ करेंगे, और पूरी रो ऐसे बुनते जाएंगे, उल्टा, तो हम बुन लेते हैं, अब देखिए, हम उपर के साइड करी को ले जाएंगे, तो यहां पर एक फंदा उतारूंगे, बूल को अपने तरफ, एक बुनूंगे, दो ब्लेक हो गए, अब यहां से देखिए, यलो लगाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह देखिए दस फंदे मैंने यलो बना लिये, और भूल को हमने इधर किया, ऐसे सलाई को यहीं से बलट लिया, अब हम इसको इधर करेंगे, ब्लेक को ऐसे इस तरह से, पलट लिया मैंने, आप देखिए यहां से एक फंदा उतारूंगी, बूल अपने तरफ, यह दो फंदे बलेक हो गए, अब दो इस मैं से, यलो मैं से बलेक से बुनेंगे, एक, दो, आप देखिए यहां से पिंग कलर लगा लेंगे, क्योंकि दो दो रो बुनन लेंगे दो हम ब्लेक में से लेंगे आगे से इस तरह से अहां में ऐसे इसको पलट लेंगे सलाई को कि इसको क्रोश करा देंगे इस तरह से आप देखे इसी तरीके से दो दो डालते हुए हम लाश्ट के दो फंदे तक इसको बनाएंगे और यहां पर दो दो फंदे हम ब्लेक के बढ़ाते जाएंगे दो दो फंदे हम इधर से लेते जाएंगे तो 18 फंदे जो मैंने इस टार्टिंग में लिये थे वो ब्लैक के हो जाएंगे और हम यहां तक बना लेते हैं फिर दिखाते हैं यह देखें इस तरह से मैंने यहां पर ब्लैक के 18 फंदे कर लिये लाश्ट में हमारे पास 2 फंदे रह गए हैं आप देखें इस रो में सभी फं संदे बना लेते हैं इसी कलर से ब्लेक से लाश्ट तक ये देखिए येलो बाले भी हमने ब्लेक से बुल लिए ये लाश्ट के दो फंदे जो ब्लेक थे उनको भी बना लिया अब यहां से देखिए पूरी रो हम उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे इस फंदे को उतार लेंगे बुल को अपने तरफ झाल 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 लेखिए ये लेखिए वदेखिए रेखिए नपिसक दो करो भी बाल तक भी बंचशनीं है झाल झाल यह देखिए लाश्ट तक बुल लिया है एक कली बनके कम्प्लीट हो गई अब देखिए दूसरी कली बनाने के लिए हम फिर से 18 फंदे ब्लैक और यहां पर इस तरह से यह बनाएंगे यहां से देखिए एक फंदा उता रहेंगे यहां से आप दूसरी कली स्टार्ट हो रही है दो तेन चार पाच छे साथ आठ नौ तस ग्यारे बारे तेरे चाओदे पंद्रे सोले सत्रे आठारे आठारा फंदे मैंने यह बना लिए आप देखिए स्टार्टिंग में मैंने यलो कलर लगाया तो यहां से हम फिर से यलो कलर लगाएंगे एक दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस भंदे मैंने यलो से बना लिए और दो भंदे मैंने ब्लेक के छोड़ दिए इस तरह से ये आगे यहां से बन के कम्प्लीट होगा अब यहां पर जो जैसा है हम उसे वैसे ही बुनेंगे और देखिए यह आठ कली में पूरा कम्प्लीट हुआ है और यह जरूरी नहीं है कि आपका डोरमेट भी आठ कली में कम्प्लीट होगा और कम जादा फंदे करेंगे आप तो कलीयां भी आपकी कम जादा होगी लाश्ट में देखे, नॉर्मल ये पूरा बनके कम्प्रीट हो गया, उसके बाद मैंने यहां से लेके यहां तक इसको जोइंट कर दिया, और देखे इस तरह से आप भी बनाके कम्प्रीट करिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और सेर ज